हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों, marathi writing skill में आगे बढ़ते हुए मैंने तय किया है कि आप लोगों को लेटर के बाद नेक्स्ट टॉपिक लूँगा सारांश लेखन का। सारांश लेखन का अर्थ होता है समरी राइटिंग। जो हम लोग समरी लिखा करते थे इंग्लिश में, वही हम मराठी में भी लिखेंगे। तो सारांश लेखन में हम लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं कि तीन लाइन को एक लाइन बनाना है, वही इंग्लिश वाले ही सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसमें भी हैं। तो बारह लाइन का सारांश है तो आप लोगों को चार लाइन में लिखना है। ऐसा नहीं कि पेन को छोटे छोटे लिखो, जैसे उसमें त्याने त्याने क्या है उसमें थोड़ा बड़ा लिखा हुआ है तो आप छोटा छोटा करके उसको तीन लाइन को एक लाइन बना दो, ऐसा नहीं बोलते, ऐसा नहीं होता है सारांश लेखन में। सारांश लेखन में आपको तीन लाइन को समझना है और तीनों लाइन में से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उठा के एक लाइन में लिखना है। Pick important points and write, वही मैंने बोला इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उठाओ और लिखो, अपने ओन पॉइंट्स भी ऐड ऐड करो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। जैसे निसर्ग निसर्ग आमचा पालन करते, निसर्ग ध्यान देते, निसर्ग आम्हाला पानी देते, मतलब कि जो भी जो भी चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें रहेंगी। तो इसको एक वाक्य में कैसे लिख सकते हो कि निसर्ग आमचा जवळचा मित्र आहे, ठीक है, मतलब निसर्ग हमारा बेस्ट फ्रेंड है। अब जैसे यहाँ पे एक दिया है तो मैं पढ़ के आप लोगों को बताता हूँ। विद्वत्ता कोणाकडे ही असो ती क्षणात मिळवता येणारी बाब नाही। मतलब कि जो विद्वत विद्वत्ता होती है, जो ज्ञान होता है, वो किसी के पास भी ऐसे क्षण में मिल जाए ऐसी बात नहीं है। वो ज्याप्रमाणे झाडाची मुळे एकदम खोल खोल जाऊ शकत नाहीत, त्यासाठी महीने वर्ष वर्षे लगतात। मतलब कि जिस तरीके से झाड़ का जो रूट होता है वो फटाफट तो बढ़ जाता नहीं है, कई सारा समय लगता है। परंतु जेवढी खोल मुळे असतात तेवढा त्या झाडाचा पाया भक्कम असतो। तो उसके लिए महीने वर्ष तो लगते हैं, बट एक बार अगर वो हो गया तो उसका जो पाया, उसका जो फाउंडेशन रहता है वो बहुत ही ज़्यादा तगड़ा हो जाता है। अब एक बार क्या हुआ, एक किसान था, एक डॉक्टर था। कि डॉक्टर और किसान पड़ोसी थे, और जो किसान था वो डॉक्टर की हमेशा बराबरी करता था और जो भी चीज़ें वो करा करता था वो वो किसान भी करने की कोशिश किया करता था। डॉक्टर ने एक पौधा लेकर आया और पौधे को लगा दिया ऐसे अपने गार्डन में। तो किसान ने भी देखा, किसान ने भी अपने गार्डन में पौधे को लगा दिया। अमीर किसान था, खाली उसके पास खेत ही नहीं था, गार्डन भी था। स्टोरी तो उसने भी लगा दिया पौधे को। फिर उसके बाद क्या हुआ कि इस किसान किसान बोलता था अरे डॉक्टर तो देखभाल ही नहीं करता, अपने काम में ही व्यस्त रहता है। डॉक्टर भी बेचारा डॉक्टर था, कई सारे हॉस्पिटल्स में उसका आना जाना रहता था। तो सुबह निकलता था जल्दी, सात आठ बजे निकल जाता था और फिर रात को नौ दस बजे घर पे आता था। तो खाना पा खाना पानी करके वो सो जाता था और कोई और भी नहीं था जो पौधे की देखभाल करे। किसान बोलता था इससे आगे मैं अपने पौधे को लेकर जाऊँगा। तो पौधे को वो डेली पानी दिया करता था, जो भी न्यूट्रिशन थे वो दिया करता था, खाद वगैरह सब कुछ दिया करता था। बट डॉक्टर का पौधा ऐसे का ऐसा ही रहता था, डॉक्टर उसे कुछ भी नहीं दिया करता था और दस पंद्रह दिन पे एक आधा बार पानी डाल दिया करता था ज़मीन पे, ताकि वो अपना सोख ले सब कुछ। तो ये हो गया हम लोगों का दोनों का पॉइंट। अब आप बताइए कि कभी आंधी आएगी तो डॉक्टर का पौधा टूटेगा या फार्मर का, किसान का? चलिए पाँच सेकंड देता हूँ, सोच लीजिए, because मेरे पास लाइव आंसर तो आएंगे नहीं, I am not live streaming.
चलिए, आपने क्या सोचा मुझे पता नहीं चला, बट मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि डॉक्टर का जो पौधा रहेगा वो एकदम सही सलामत रहेगा। जब आंधी आएगी पौधा टूटेगा किसान का। क्यों पता है? क्योंकि जो किसान के पौधे के रूट्स हैं वो नीचे नहीं गए। क्यों नीचे नहीं गए? क्योंकि किसान उसे पानी देता गया, पानी देता गया, पानी देता गया, उसे ऊपर से ही सब मिलता गया, तो उसने हार्डवर्क नहीं किया। पर जो डॉक्टर का पौधा है वो डेली पानी उसे नहीं दिया करता था, दस पंद्रह दिन में दिया करता था, तो पानी खोज पानी खोजने के चक्कर में उसके पौधे के जो रूट्स थे वो नीचे चलते गए, नीचे चलते गए, नीचे चलते गए, और उसका जो फाउंडेशन था वो एकदम तगड़ा हो गया। सेम वही चीज़ यहाँ पे कही गई है। तो आपको भी ऐसा ही करना है। आप दूसरे के ऊपर मत डिपेंडेंट रहो कि ये जब मुझे मदद करेंगे तब मैं करूँगा। आप खुद जाओ उतना डीप, आपको लेसन पढ़ाया जाए उससे पहले पढ़ के जाओ आप। That's called भक्कम पाया, मतलब कि खूब स्ट्रांग फाउंडेशन, नींव। तसेच विद्वत्तेचे हो आहे, उसी तरीके से विद्वा विद्वा का भी होता है। जेवढ्या प्रयत्नाने तो मिळ मिळवलाल मिळवाल तेवढे प्रभु प्रभावी तुमचे व्यक्तिमत्व असेल। जितनी त, जैसे वो कितना प्रयत्न से वो मिलेगा उसी तरीके से हमारा जो व्यक्तिमत्व, हमारी जो बॉडी पर्सनैलिटी होगी उस वो भी उतनी ही प्रभावी होगी। आपल्याला एकदाच विजेसारखे चमकायचा की सूर्यासारखा सातत्याने प्रकाशित राहायचा हे ठरवायचा आहे। हम लोगों को एकदम सूर्य की तरह चमकते रहना, प्रकाशित रहना है। विद्वत्ता ही अशी बाब आहे, विद्वत्ता ऐसी बात है। तो विद्वत्ता मतलब जो स्कॉलरशिप है, जो इतना बड़ा ज्ञान है आप लोगों का। स्कॉलरशिप मतलब वो नहीं कि आप लोग एग्जाम दो पैसा मिल जाए। विद्वत्ता मतलब स्टडी ऑफ हाई लेवल, जो हम लोग हाई लेवल का ज्ञान प्राप्त करते हैं, ज्ञान जो होता है हम लोगों का हाई लेवल का, तो वो विद्वत्ता ऐसी बात है हम लोगों की। जी केवळ वेळेच्या सदुपयोग सदुपयोग योगाने मिळते। वो कैसे मिलेगी? जब हम लोग टाइम का सही इस्तेमाल करेंगे। आप नाइन्थ में हो, नाइन्थ की पढ़ाई आप कर रहे हो, अप्रैल में आपका एग्ज़ाम हुआ, ख़त्म हुआ, बस सभी बच्चे डेली क्रिकेट खेलने जा रहे हैं, बैट बॉल खेल रहे हैं, क्रिकेट बैट बॉल एक ही है, फुटबॉल खेल रहे हैं, कबड्डी खेल रहे हैं, खो खो खेल रहे हैं, जो मन में आ रहा है वो खेल रहे हैं, कई सारे बच्चे पबजी खेल रहे हैं। आप तीन महीने बैठ के घर पे पढ़ दिए और पूरा पोर्शन तीन महीने में ही ख़त्म कर दिए वीडियोस को देख देख के या फिर खुद से ही स्टडी कर करके। तो दूसरे बच्चे आगे रहेंगे, आप आगे रहोगे। That's called study of a high level. आपने हाई लेवल की पढ़ाई की, क्योंकि अगर हम लोग देखें तो उस टाइम भी आप नाइन्थ में ही थे, आप अभी टेंथ में एडमिशन नहीं लिए हो। तो ऐसे आप लोग पढ़ो। हाँ बरे, तिला कोणी तुमच्याकडून काढून किंवा चोरून घेऊ शकत नाही। बिल्कुल सही बात है, मेरा ज्ञान कोई चोरी नहीं कर सकता है, बट मैं अपना ज्ञान बांट सकता हूँ। That's what I was doing. पण एकदा ती तुमच्या जवळ आली की संपूर्ण राष्ट्र तुमच्या लखलखत्या प्रकाशात दिपून जाते। पूरा राष्ट्र आपका जो चमक रहेगा उसके प्रति आ जाएगा, उसके तरफ आ जाएगा। आपला कोणी सन्मान करावा अशी भावनाच मनातून निघून जाते। सर्वजण तुमच्या सहवासासाठी सहवासात येण्यासाठी तुमचे आदर आदरातिथ्य करण्यासाठी आतुर असतात। उसके बाद तुम्हारा सम्मान करने के लिए, तुम्हारा आदर करने के लिए लोग आतुर रहेंगे। जो तुम्हें लात मार दिया करते थे, जो तुम्हें इग्नोर कर दिया करते थे, वो खुद तुम्हारे पास आएंगे। थोडक्यात विद्वत्ता तुम्हाला सर्व मिळवून देते ज्याची तुम्ही स्वप्न ही स्वप्नात ही अपेक्षा केलेली नसते। मतलब कि थोड़ी सी विद्वत्ता, थोड़ा सा ज्ञान आप लोगों को वहाँ पहुँचा देता है जिसकी चिंता, जिसके बारे में आप लोगों ने सपने में भी नहीं सोचा होगा। बहुत ही बढ़िया सी कहानी थी, that's why I I choose this one. इसीलिए मैंने ये कहानी चूज़ की ताकि आप लोगों को भी थोड़ा सा बता सकूँ। तो जो चीज़ की अपेक्षा हम लोग सपने में भी नहीं करेंगे वो वो चीज़ें हो जाती हैं। जैसे मुझे जब अच्छे परसेंटेज मिले टेंथ बोर्ड एग्जाम में तो कई जगहों से फ़ोन आए, मैंने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था। और फैमिली मेम्बर्स तो हैरान थे कि नंबर कैसे मिला उन लोगों को। तो कहीं कहीं से नासिक, ठाणे, यहाँ वहाँ से फ़ोन आ रहे, कॉलेज के लिए फ़ोन आ रहे, कई कई कोर्सेज़ के लिए फ़ोन आ रहे। तो इससे क्या होता है, आप लोगों को स्वप्न में भी नहीं सोचोगे। Even I have not thought that. मैंने सोचा था परसेंटेज आएगा, एडमिशन करेंगे, ख़त्म, बट इतनी सारी चीज़ें होंगी I didn't thought. तो चलिए उत्तर देखते हैं कैसा लिखा हुआ है। विद्वत्ता मिळवण मिळवण्यासाठी खूप काळ जावा लागतो। अब उसमें जो इतना बढ़ा चढ़ा के बोला था उसमें सीधा बोल दिया कि विद्वत्ता, स्कॉलरशिप, जो हाई लेवल का ज्ञान है वो मिलने के लिए बहुत ज़्यादा काल, बहुत ज़्यादा समय लगता है। सारांश लेखन छः मार्क्स का आएगा आपको, टॉपिक चेंज हो गया। सारांश लेखन आपको छः मार्क्स का आएगा और छः लाइन ही लिखनी भी रहेगी आई थिंक। तो सिंपली आप लोग लिख लेना, छः मार्क्स में से साढ़े चार से पाँच मार्क्स आप लोगों को मिल सकते हैं ढंग से लिखा तो, वरना साढ़े तीन या तीन दे के हटा देंगे। विद्वत्तेमुळे व्यक्तिमत्व प्रभावी होते। अब सीधा इसमें बोल दिया कि जो हम लोगों का ज्ञान है, जो हम लोगों का हाई लेवल का ज्ञान है, उससे क्या होता है, हम लोगों का जो व्यक्तिमत्व पर्सनैलिटी होती है वो प्रभावी हो जाती है, लोग ज़्यादा ध्यान देते हैं। विद्वत्ता सूर्यासारखी स्वयंप्रकाशी असावा, ती जशी मिळवण्यात संपत्ती खर्च करावी लागत नाही तसेच ती कधीही चोरीला जाऊ शकत नाही। जिस तरीके से हम लोगों की संपत्ति तो चोरी हो जाती है और और हम लोगों का मतलब कि उस चीज़ को खर्च करने के लिए हमें कोई पैसा नहीं लगेगा, हम लोग उसको फ्री में हासिल कर सकते हैं और फ्री में लोगों तक बांट भी सकते हैं, बट उसे कोई चुरा नहीं सकता है हमसे। पैसे वगैरह तो सब लोग चुरा सकते हैं, बट वो चीज़ें नहीं चुरा सकते, सिंपली बता दिया है। विद्वत्ता आयुष्यात जे हवे ते मिळवून देते, संपूर्ण राष्ट्रामध्ये ती तेजोमय असते। अब सीध उसमें बोला था कि तुम्हारा आदर करेंगे, सम्मान करेंगे, क्या क्या करेंगे, इसमें सीधा बोल दिया कि पूरा राष्ट्र में तुम्हारा तेजोमय हो जाएगा, मतलब पूरे राष्ट्र में प्रकाश फैल जाएगा। तो ऐसे आप लोगों को सारांश लेखन लिखना है। मुझे उम्मीद है कि सारांश लेखन से ज़्यादा आप लोगों को मोटिवेशन मिला होगा इस चैप्टर में। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तो अगले लेक्चर में हम लोग बातमी लेखन, कथा लेखन, निबंध लेखन, क्या क्या पता नहीं क्या क्या सीखेंगे। चलिए मिलते हैं।